तीस अपरेल दो हजार एकिस को नालागड की सबजी मंडी परी सर्वें शुरू के गए गेहूं विक्री के इंदर में अब तक क्षेतर के 322 किसानों द्वारा अपनी गेहूं की विक्री की गई है प्रदेश सर्कार दारा भारती खादर निगम के सहयोग से चलाए जा रहे गेहूं विक्री के इंदर से इलाके के किसान बेहद खुश है क्योंकि गत वर्षों से इस क्षेत्र में गेहूं विक्री के अंदर न होने की कारण क्षेत्र के किसान अपने गेहूं की उपज को सीमा वर्ती राज्यों पंजाब वहरियाना में जाकर बेचते थे जिस कारण किसानों को न केवल की राय भाड़े की रूप में आर्थे की नुकसान उठाना पड़ता था बलकि दूसरे राज्चे में कई बार उन्हें विचोरियों का शिकार भी होना पड़ता था अपने क्षेतर में गेहूं विक्री केंदर न होनी के वज़ा से ही किसानों को कई बार अपने उपज को मजबूरन कम दाम पर बेचना पड़ता था अतिरिक्त फसल बेचने के लिए किसानों के समय की भी बचत हो रही है सब्जे मंडी नालागण में स्थापत इस गेहूं विक्री केंदर के अंदर केंदर सरकार के नियम के अनुसार किसानों को एक हजार नौसो पचत्तर पतिकुंटिल के दर से गेहूं का मुल्य प्राप्त हो रहा है और दो दिन के अंदर ही उन्हें सारी राशी सिधे खाते में प्राप्त हो रही है अब नारागण में अनाज मंडी खुल गई है हमारे को अच्छे गाम मिल रहे है और दो तिन दिन में पेमेट भी मिल रही है हमारे को और हम अज़र का इमज़र का 111 साथ का बहुत बहुत नहींवार के लेह निजए जाए है घज़र को ऑड़त गया है और मैं जयराम खक पर मशामा सुली में बहुत बहुत आनretenावादाई है नारगण मंडी में कनण की खरीर हेतू आया हूं और दखा यह पेइमेंट और 40 गंटे में प्रिजा रहे हैं हिमाचर के सबसे बड़ी ऑटो डीलर्शिप गोईल मूटर्स में नौकरी करने का सुनेहरा अफसर सोलन्च, शिमला, सिर्मा और और की नौर में चाहिए सेल्स एक्जिक्यूटिव, सर्विस एक्जिक्यूटिव, फेल्ड एक्जिक्यूटिव, मोटर मक्यानिक और ड्राइवर, शांदार करियर संभावना हैं वो इंडस्ट्री में बेहतरिन सैलरी पैकेज तो आज ही कॉल करें 9418035372 पर और इमेल से भेजे अपना बायो डाटा